तो हे दोस्तो पटना ओमेंस कॉलेज में बीए बीए सी बीकॉम क्या था ये बताना आप लोगो इंपोर्टेंट है तकि आप उसके मुझसा अपना प्रिपेसंद स्टार्ट कर दो कि 2020 के अंदर में क्या निकाला गया था अब ये क्या है फ्रेंग्स मैं आप लोगो आज के व यहां पर कटफ निकालती है जिसके अंदर ने फ्रेंज आप लोगो सिफ जो है ऐसे यहां देखे यह वाली एडिमिसन नोटिस तो हचार बीस दिखिए आपको मिले ही है और इसे मेटली सकेंड यहां बीए सी लिखने को देखने मिला है और इसके नीचे फ्रेंज आप निकालकर आप लोगों को यहां पर बताया है कि कटफ क्या है आप देखो मैं हाथ से लेके बता रहा हूं क्यूंकि इतनी दिखने की फूर्सत टाइम ना तो मेरे पास है ना तो फ्रेंज आपकी पास थी कि यहां पर केम्टिराज मैं दिखे बताओ यह है वो इसे काम चला आप मैं बताता हूं कि पिछले साल 2020 में लर्किया ने चापके दिखा छापकर वैठे अपने फैelinज रिष्तेदार से पाट्र से किसी प्वूच पास कर वैसे केमरा चालू था उनका लेकिन दूस्तों यहां पर जो है तो आप जो है आप लोग जाके तरफ से मिल ही जाती है कि लोगों को जैसे कहने का रहा थे कि कैमरा जो है कैमरा के सामने आपका सिप मूह दिखेगा आपका सब खेश दिखेगा लेकिन उसके पीछे क्या चला आपको दिखेगा थोड़ी न इसी लिए यहाँ पर पटना ओमन्स को जे कट अप जो है थोड़ी सीटी फूल हो गई थी यहाँ पर बीए कट अप गया था आउट ओफ हैंडेड में 85 तो 90 स्कोर चली गई थी ठीक है 85 85 से लेकर 90 के बीच में स्कोर चला गया था आप लोग को यहाँ पर जेनरल के अंदर में 85 से 90 और बाकी OBC का 80 प्लस 80 प्लस गया था असी बेरासी और से एस्टी का असी मता 78 75 तक गया था उसके बाद यहाँ पर जेनरल का सकेंड लिष्ट में बीए के लिए आउट आफ हैंडेट से लेकर 80 तक गया था मां सोचो मां तीन से चानल में का डिफ्रेंस सकेंड लिष्ट में उसका ठाड लिष्ट आते आते यह 73 से 68 तक बन गया थ तो यह जो है बीए कटफ यहाँ पर चला गया था कल पिछले साल इतना अब मैं कहोगे कि सर जब निकालती ही नहीं है तो आप किस अंदाज मैंने जो है मेरी मेरे गूप के अंदर में जो कुछ इश्वेंस थे उनसे मैंने पूछा कि आप कितनी स्कूर हुई आप कितना सही किये तो उनके अंदाज पर मैंने पिस्तों साल ही कटफ के तयार कर ली थी और मैंने यहाँ पर यह वाली वीडियो भी बनाके डाल दी थी तुस अंदाज में बता रहा हूं कितना कटफ गया था अब आते हैं बेसी कटफ तो आउट अफ हैंड़ में सेवन्टी एट सेवन् साथ स्टीम था फर्स्ट में सत्तर तक उठाया गया था सकेड में और सट वाला को और थर्ड में साथ से लेकर अंठावर नंबर तक उठा ले गया था लाक्त लिए यह हैं बीकॉम की हालार और बाकी बीसी और बीबिय यह सब तो वहां पर पता ही नहीं चला कटफ कैसे कुछ होगा तो मैं आप लोगों यहां पर अंदाज होगा तो मैं आगे चलके बीसी और बीवे का फिस दोस्तों बना के आप लोगों को डाल दूंगा अब फैंस इतनी करशक आने के बाद में पिस्टे सार यहां पर कैजवल एड़िस ने स्टार्ट हो गया था कैजवल में पहले आओ पहले पाओ की तरह जिसके अंदर में यहां जानते सकते हैं यह पिस्ट रखके नोटीस है जिसके बीए बीए सी बीकॉम वाला को चौश से लेकर दस तस तक बुलाया गया था और बीए वालों को बाइस से उन्तीस तक और इतनी सारी मौका दिए थी काहता पैसा लाओ पहले आओ पहले पाओ की तरह से कुछ सीटे यहां बुलाकर लोगों को भर दिया गया था मतला कि यह जो है कट आफ जो मैं दिखा रहा हूं यह कट आफ बस कुछ खास असर नहीं रहा बहुत सारे लोग इस चकर में अध्मिसन नहीं लिपाए बहुत साह लोगों इंटरेंस इजाम में भी नहीं दे पाए ठीक है सैंपल पेपर भी बहुत कर बहुत बहुत मुश्किल होई बहुत कम लोगों ने इंटरेंस इजाम दिया और पास हुए और बहुत कम बच्चे अडिमिसन भी लिए क्यूंकि लास्ट होते होते पिछले साल नॉवंबर ही मुश्किल है बहुत ही मुश्किल है अब मैं यहां तो है बताया चाहता हूं देखिए कितने सली 2019 में कट अउनीस में दूसरा कट ऑफ सिस्टी एट और तिसरा कट अउते होते 63 तक वालों को यहां पर उठा दिया गया था और दुस्टों लास्ट्री में जिनका पचास के अंदर में यहां पर 68 था और तीसरा कटफ होते होते यह जो है कटफ पहुंच गया था आप लोग को 60 के आसपास 58 यह स्कोरिंग थी लेकिन तीन से चार नंबर स्कोरिंग भर गया था 2020 में 2021 में दोस्तों ओन लाइन इंट्रेस आप नहीं होनी चाहिए अगर होगी तो फिक कटफ इसी का आसपास रहेगी और आप लोग इतना लाना पर रहेगा सो में अगर यहां पर ऑफ्लाइं इंट्रेस्स दोस्तों होगी अगर तो यहां पर फॉर्टी येट के आसपास आता है तो वह भी सेफ है BSC के लिए और बीकॉम को ले कर यहां पर गॉहांपर सतर से लेकर यहांपर वही पचास साथ के आसपास है तो यहांग को ऑफ लाइन हैं मैं और आप लोग पता ही किसे करना है थांकि वीडियो देखने के लिए और हमें और आपको बेनफेत होगी लोग को इन्फॉर्मेशन शेयर होने से कोई नुक्सान नहीं है तो शेयर कीजिएगा थैंक यू सो मच और वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करने धान वनता है आपका थैंक यू